बिसमिल्लारमारी रहीम, आसाम अलेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो टिटोरियल में हम नेक्स स्टेप करेंगे, पहले दो स्टेप हो चुके हैं, हमने एम भी क्रियेट की, अखार्डिंग टो एक्चुल वर्क और उसके बाद हमने समरी क्रियेट कर दी है, और नेक्स आई-पी-सी फॉर यहां पे हम फाइंड आउट करेंगे, देखें सबसे पहला जो स्टेप होता है, इसमें आई-पी-सी में, वो क्लाइन कंसल्टेंट इंड नेम, प्रॉजेक्ट नेम, आई-पी-सी नमबर हमें देना होता है, मांत देना होता है, ठीक है, एंडिंग, डे कंक्रीट इन फांडेशन हमने, अंडर मैट फांडेशन 75 mm थिक, ठीक है, यह 75 mm भी हो सकती है, यह कोई भी हो सकती है, वहाँ पे मैंने, डिफेंट डाइमेंशन नी है, तो यह 25 अगर करें तो 25 भी कर सकते है, उसके बाद, नेक्स्ट टुइट, आर सी कंद्रीट फांडेश फांडेशन है, जो भी काम आपने किया है, उसके जो डीटेल भी हो क्यूं से आपको मिलेगी, वह यहाँ पे आपने अड्क करनी है, और नेक्स्ट हमने, टोटल एक्जेक्यूटेट क्वांटिटीज, आमने यहाँ पे अड्क करनी होती है, फार मैट फांडेशन इन एक्सक कर दिया, ठीक है, यह चीज़, अब देखें, चीज़ें आटोमेटिकली यहाँ पे अपडेट हो रही है, मैं आपको समझाता हूँ, फिर हम आ जाएंगी, यहाँ पे प्रिवियस में, तो एक्वल टू, और प्रिवियस हमारे पास, कोई नहीं है भी, प्रिवियस में, नेक अँवास थागरे पास, अठीक कर अवर B пон सकते हैं, यहा पे अपे तोतल म आत्यों कि प्क्रेट कर अएंग आट क्यू एक्युत्यामंट कर देखें, यह पातीन से कॉटेट कर देखें यहाँ पीडऻ कर देखें, जू एक्युतिक वनीप्र मुल्सक्राइब लेक्ति का दि previous multiply by unit rate and this IPC will be equal to हमरे पास होगा this IPC multiply by unit rate so यहां पर फार्मूला को insert किया गया है और देखें according to this जो total हमने work किया है भी देखिस महाँने में 8% work किया है ओके and यह basically क्या होगा to date amount divided by total amount we'll just give us the total percentage आपने करना यह है कि format cell में जाके format को change करके percentage में करना है ठीक है यहां पर percentage में जाके decimal degree को decimal places को zero करके okay कर देना है ठीक है यह आप इस तरह भी कर सकते हैं कि हमरे पास जो यहां पर work है this IPC work divided by total quantity will also give you the total percentage जो कि यह amount से भी हो सकते हैं और work से भी हो सकते हैं तो यह पहली चीज़ उसके बाद हम यहां पर आ जाते हैं और हमने under mat foundation हमने PCC को करना है सो मैं equal करूंगा और PCC में जाके यहां पर करता हूं equal okay सो यह चूंके decimal हमारे आफ हैं तो मैं format cell में जाके number decimal करता हूं यहां पर तो 5.50 okay and then previous के दिए फिर again मैं PC summary में आके previous को add करूंगा इस तर से हमने add करना ठीक है और this is the difference between both of these यह मैं आपको समझा चुका हूं ठीक है two date जो होगी हमारे पास executed amount वो two date quantity multiply by unit rate होगा इसी तरह previous हमारे पास होगी previous executed quantity is multiplied by unit rate we'll just give us a previous amount ओके और this IPC will be equal to this IPC executed quantity multiplied by unit rate ओके और percentage basically होगा two date amount divided by total amount okay सो हमारे पास total percentage आ जाएगी के इतना percent हमने work के लिए है next to it हमने mat foundation के लिए RC की तो वो भी हमारे पास equal to हम RC में चले जाएंगे इसकी summary में और यहां पर हमने इसको hit enter कर दिया ठीक है यह भी हमारे पास okay and next previous हमारे पास आ जाएगी equal to यह है previous and then this IPC will be equal to two date minus previous okay done हो गया फिर two date में आपको समझा जुका हूँ फिर हमारे पास previous amount and then this IPC amount and this is the total percentage two date percentage okay I think seven percent हम complete कर चुके हैं किसका mat foundation RC का okay और six percent हमने PC का किया है और इसी तरह eight percent हमने excavation का किया है तो यह तो यह तमाम चीज़े हो जुकी है अब यह इस तरह से आपने IPC को create करना है फिर यह करने के बाद हमने जाना है यहां पे और यहां पर हमने interim payment certificate number one create करना है जहां पर हमने sum up करना है तमाम को ठीक है client name आपने देना है consultant name आपने देना है interim payment certificate number देना है आपने उसके पाद project and the contractor name यहां पर आपने month देना है ठीक है फिर जो total contract amount होगी आप यहां पर लिख सकते हैं serial number description to date amount आगई previous amount आगई और this bill amount यहां पर total होगा engineer के sign होगी जो के हमारे लिए approval के जाएगा ठीक है तो देखें सबसे पहले हमारे पास आगे value of work done okay to date हमारे पास आजाएगा equal to मैं यहां पर आ जाओंगा और value of work done to date यहां पर total sum up होगा ठीक है हमने किया नहीं है तो यहां पर sum up उने चाहिए इसका भी sum up उने चाहिए यह तमाम चीज़ों का sum up उने चाहिए sorry यहां पर हो चुका है two date executed amount की बात हो रही है ठीक है तो two date का sum up यह है ठीक है done कर दिया इसके बाद previous है कर कोई है तो फिर हमने यहां पर जाना है और यहां से previous को उठाना है फिर next to it this bill equal to sorry this bill will be equal to what two date minus previous होगा ठीक है या फिर आप यहां से भी उठा सकते है इसको equal to यह हमरे पास आगया this ipc okay it enter कर दिया तो यह total this bill मतलब कि इस माईने का जो bill है वो यह है हमारा बन रहा है ठीक है जिसके लिए हमने claim करना है तो यह यहां पर net payable amount आ जाएगी हमारे पास to date okay previous so दोनों का जो difference होगा यहां पर net payable amount आ जाएगी पिर यहां पर हमारे पास engineer representative के signature होंगे और यह claim के लिए चली जाएगी मतलब कि हमारी amount okay after checking all of the things from these these person quantity surveyor, contractor project manager, consultant QS and consultant project manager इनके approval के बाद यह से तुमाम चीज़े हो सकेंगी तो इस तरह से हम एक process से गुदरते IPC create करने के लिए और hopefully आपको यह तमाम चीज़ें समझाई होंगी, बहुत ही ज्यादा important रे construction में अगर आप QS काम कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपने payment किस तरह से create करने हैं और मैंने आपको practically चीज़ें करके देखाई हैं आपको internet पे यह कहीं भी इस तरह की चीज़ें मिलने वाली नहीं है, ठीक है, so personal experience से यह चीज़ें मैंने share की है, hopefully आपको फाइदा होगा और next tutorial में जो कि बहुत ही ज्यादा important है कि मैं आपको बताओं कि हम यह जो previous वाला चक करें, यह किस तरह से हम यहाँ बेड़ करेंगे, और इसके पीज़े concept कि है, उसको समझाने की कोशिश करूँगा, तो मिल दें next tutorial में